हेलो एविवन आज हम एक फूल की चाह इस पाट के प्रिश्ण उतर कर रहे हैं तो इसमें पहला प्रिश्ण है कवीता की उन पंक्तियों को लिखिये जिन में निम लिखित अर्थ का बोध होता हो तो पंक्तियां जो है वो यह है नहीं खेलना रुकता उसका नहीं ठैरती वह है पल भर मेर dai काप उठता था बाहर गई नहार उसे तो बाहर खेलने चली जाती है और उसे देखकर के यहाँ पर यह वली पंक्तियां जो है यहां पर इसका अर्थ होता है सुख्या कि बाहर जाने पर पिता का हृढ़ देख ता ये अर्थ जो है इन पंक्तियों में आया है दूसरा जो है यहां देखो परवत की चोटी परस्थित मंदिर की अनुपम शोभा ये जो है इन पंक्तियों में आया है उचे सेल सिखर के उपर मंदिर था विस्तेन विशाल स्वन कलस सरसीज विहसे थे पाकर समुदित रवी कर जाल इन लाइन्स में मंदिर की शोभा का वर्नन हमें मिल जाएगा उसके बाद यहाँ पर देखो पुजारी के प्रशाद और फूल पाने पर सुखिया के पिता की मन अस्तितिय में बतानी है तो भूल गया उसका लिना जट परम लापसा पाकर में सोचा बेटी को मा के ये पुने पुश्प दे जाकरे में जाकर के मैं ये फूल उसे दे दूँ पिता की मन अस्तिति को बताया है इन लाइन्स में इन पंक्तियों में उसके पिताजी की मन की स्थिती को बताया है कि उनके मन में क्या भाव आ रहे थे ये जो लाइन्स है इसमें लाइन्स को आप याद कर सकते हो उसके बाद देखो पिता की वेदना और पश्चताप जो है वो इन लाइन्ज में दिखाई दिया है वेदना यानि पिता जी को जो दुख था वो पश्चताप यानि पश्चतावा था उन्हें उन्हें पश्चतावा हो रहा था तो बुजी पड़ी थी चिता वहाँ पर छाती दिदक उठी मेरी हाई फूर सी कोमल बच्ची हुई राक की ती धेरी जब वो बच्ची मोत को प्राप्त हो जाती है महामारी के कारण तो अंतिम बार गोध में बेटी तुझको लेना सका में हाँ ए फूर मा का प्रशाद भी तुझको देना सका में हाँ तो यहाँ पर वो अपनी बेटी को नहीं देख पाने के लिए अचनद पश्यताप कर रहा है और वेदना जो है यहां पर clear आपको देखरी है लाइंस में कि किस प्रकार से वो बेटी को नहीं देख पाने के लिए दुखी है और उसके बिना ही उसका अंतिम संस्कार कर दिया गया है बेटी का महामारी के कारण उसकी मृत्यू हो चुकी है बहुत ही मारमिक कहानी है आप ज वह है इस चैप्टर में दिखाई गई है जो मैंने आपको एक और चैप्टर में इसकी व्याख्या में भी बताया था यहां पर आप देखो बच्ची ने क्या इच्छा प्रकट की थी कि वह देवी माता के मंदिर के प्रशाद का एक फूल चाहते थी सुक्या के पिता पर इसे चुआ ना जाए और समाज के कुलीन जो लोग थे जो अपने आपको उच्च वर्का समझते थे उन्होंने उसका प्रवेश वर्जित कर रखा था यानि मंदिर में उसे आना मना कर रखा था सुक्या का पिता अपनी बेटी की इच्छा पूरी करने के लिए मंदिर में गया और देवी के अपमान का रोप लगा करके उसे साथ दिन की सजा दी गई थी जेल से चूटने के बाद सुक्या के पिता ने अपनी बच्ची को किस रूप में पाया तो उसे अपने बच्ची को राक की धेरी की रूप में यहाँ पाया था कविता का किंद्री भाव देखो किंद्री भाव क्या है कि समाज में अमरे किस तरह से भेद भाव है उँच नीचा और छूआ चूट है सारी कविता में यही बताया गया है यहाँ पर देखो इस कविता में कुछ भाशिक प्रतिविम्बो को छाट कर लिखे लिखना है तो यहाँ पहला जो है कितना बड़ा तमीर तीमीर आया अंदिकार की छाया यह भी एक विम्ब है दूसरा हाय फूल सी कोमल बच्ची तीसरा हुई राक की थी धेरी यहाँ पर लिखना है और चोथा स्वन घनों में कबरभी डूबा इसी तर से पांचवाँ जूसी सी जाती थी आँखे फिर मारा प्रिश्ना जाता है यहाँ देखो इन पंक्तियों का आशे बताना है और अर्थ स्वंजरे बताना है एव शांत वर्षा करके भी आँखे तनिक नहीं रहती यहाँ पर आशे क्या है कि सुख्या के पिता को मंदिर की पवितरता नष्ट करने और देवी को अपमानित करने के लिए जुर्म में साथ दिन के लिए सजा सुनाई गई और इसी जैसे वहाँ काफी दुखी हो रहा था वहाँ बहुत दुखी हो रहा था साथ दिन तक उसको सजा सुनाई गई थी और उसने अपना जो पूरा समय है रोते रोते भी रहा था लेकिन फिर भी उसके दुख कम नहीं हुए थे यहाँ पर अर्थ सुन्दरी की बात कहें तो बादलों के एक दो दिन बरसने से उनका जल खतम हो जाता है और वे अपनास्तित्व खो बैठते हैं लेकिन पिता की अखें जो थी साथ दिन तक लगातार बर्शी थी फिर भी उसकी वेदना कम नहीं हुई यहाँ पर अर्थ सुन्दरी जो है इसके बाद देखिए दूसरा जो है बुजी पड़ी थी चिता वहाँ पर धदक उठी मेरी अब यहाँ देखो आशे क्या है कि जब वो जेल से चूटा तो समसान में गया देखा तो बेटी वहाँ पर पड़ी हुई है अर्थ सुन्दरी क्या है इसमें करुणा जो है अर्थ में करुणा है इन पंक्तियों में और पिता की छाती का दिधकना दो मार्मिक द्रश्य इसकविता में हम देख सकते हैं और इसे पाठक जो है द्रवित हो जाता है दुखी हो जाता है चक्षुक बिम्ब है यानि कि हमें पढ़ करके क्लियर वो बात समझ में आ जाती है दिखाई देता है जैसे हमारे सामने कोई पिक्चर होती है फिर यहां देखो हाई चुपटा पड़ी थी अटल शांती सी धारन कर तो इस काशे क्या है अपनी बेटी जो थी उसकी वो चुपटा पड़ी हुई थी पहले इधर उदर खेलती रहती थी अब बिमारी के कारण सिथिल थी तो यहां पर अर्थ संदरी के बात करें तो बिमार में घुषकर किया नर्थ भारी इसका शे क्या है लोगों ने पवित्रता नस्ट करने का उस पर अर्वोप लगाया और अर्थ संदरी की बात करें तुत्ति रिश्कार और धिकार की भावना को बताया है कि यहां पर आप देखो कि प्रश्ण जो है वह है यह नोट डाउन कर सकते हो आप प्रश्ण इस प्रश्ण का उत्तर एक फूल की चाहा एक कथात्मक कविता है इसकी कहानी को संगशेप में लिखना है तो यहां पर पूरी कहानी संगशेप में आपको बताई है इसे देख करके आप नोट करना और मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताना कि किसने अपना हूमवक पूरा किया है आज का आपका हूमवक यह वाला है कि आपको इस कहानी को लिख करके याद करना है और समझना भी है देखो यहाँ अगर आप इसको पूरा लिख लेते हो पढ़ लेते हो ना तो फिर आपको अच्छे अंक मिलना बिल्कुल मेरी गैरेंटी है कि आपको अच्छे अंक मिल जाएंगे यहाँ देखे बच्ची के अंतिम समय में भी उसे गोध में नहीं ले सका उसके बाद यह प्रश्ने हैं यहाँ यह देखो बेटी पर अधारित निराला की रचनास यह तो हमारे अभी पढ़ने का काम है उसके बाद यहाँ पर